दोस्तों, अगर आपके पास कई सारे phone हैं और आप एक ही whatsapp को सभी phone में यूज करना चाहते हो, चलाना चाहते हो, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ज़रूरी है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके आप एक whatsapp को कई सारे phone में चला सकते हो। आपको ओटीपी की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, सिर्फ आपको whatsapp के एक फीचर को यूज करना है और आप बहुत ही आसानी से एक ही whatsapp को कई सारे phone में चला पाओगे। क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के साथ में ऐसा होता है कि उनके पास कई सारे phone होते हैं और नंबर एक ही होता है, whatsapp एक ही होता है, वो लोग एक ही whatsapp को कई सारे phone में चलाना चाहते हैं। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप एक whatsapp को दो phone में चला सकते हो। आप यहां पर ये दो phone देख सकते हो, ठीक है, आप ये वाला whatsapp देख सकते हो। मैं आपको इस whatsapp को दूसरे वाले phone में चलाकर दिखाने वाला हूं, ठीक है। अब आप वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना। मान लो कि हमें इस whatsapp को इस दूसरे phone में यूज करना है, ओके। सबसे पहले आपको दूसरा वाला phone लेना है, दूसरे वाले phone में whatsapp को इंस्टॉल करना है, ओके। whatsapp को इंस्टॉल करके ओपन करना है। जब आप whatsapp को ओपन करोगे आपको यहां पर कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा, ठीक है। इसके बाद आपको एरो पर टैप करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पर टैप करना है, परमिशन को अलाउ करना है। दोस्तों अब आपको नंबर वगैरह नहीं डालना है, ठीक है, आपको ओटीपी नहीं डालना है, ठीक है। आपको यहां पर थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। आपको फर्स्ट नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा लिंक एज कैंपेन डिवाइस, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपको एक क्यूआर कोड शो हो जाएगा, ओके। अब आपको दूसरा वाला phone लेना है, whatsapp को ओपन करना है। whatsapp को ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट पर टैप करना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिंक्ड डिवाइसेस, आपको इस पर टैप करना है। आपको लिंक ए डिवाइस पर टैप करना है। अब इसके बाद आपको अपना फिंगर लगाना है, ठीक है, या आपसे होम स्क्रीन का पासवर्ड मांगेगा, आपको पासवर्ड डाल देना है, ओके। अब दोस्तों आपको पहले वाले phone के क्यूआर कोड को स्कैन करना है। इस तरह आपको क्यूआर कोड को स्कैन करना है। जब आप क्यूआर कोड को स्कैन करोगे आपका जो whatsapp है पहले वाले phone में लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। आप यहां पर देख सकते हो हमारा जो whatsapp है लॉगिन हो रहा है।
हमारा जो whatsapp है वो लॉगिन हो चुका है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो एक whatsapp do phone में चल रहा है। तो इस तरह बहुत ही आसानी से एक whatsapp do phone में चला सकते हो, दो से भी ज़्यादा phone में चला सकते हो, ठीक है। आप तीन चार phone में भी अपने whatsapp को लॉगिन करके यूज कर सकते हो। आप देखो सेम whatsapp है। और दोस्तों ये जो whatsapp है ये लॉग आउट नहीं होता है। आप पंद्रह दिन तक whatsapp को यूज कर सकते हो। पंद्रह दिन बाद आपका जो whatsapp है वो ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाएगा। पंद्रह दिन बाद आपको फिर से स्कैन करना होगा, फिर आप अपने whatsapp को एक phone से दूसरे phone में यूज कर पाओगे। ओके, अगर आप whatsapp को हटाना चाहते हो, आप चाहते हो कि जो आपने whatsapp को लॉगिन किया है वो हट जाए, तो दोस्तों आपको थ्री डॉट पर टैप करना है। फिर से आपको लिंक्ड डिवाइसेस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको शो हो जाएगा कि आपका जो whatsapp है वो कौन-कौन से डिवाइस में लॉगिन है। ओके, और आपको यहाँ पर डिवाइस शो हो जाएगा। आप जिस डिवाइस से लॉग आउट करना चाहते हो आपको उस पर टैप करना है। यहाँ पर आपको लॉग आउट का ऑप्शन मिलेगा, आपको लॉग आउट पर टैप करना है। जैसे ही आप लॉग आउट पर टैप करोगे whatsapp गायब हो जाएगा। तो हमने लॉग आउट कर दिया है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो whatsapp गायब हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह आप एक phone से दूसरे phone में whatsapp को लॉगिन करके यूज कर सकते हो और इस तरह हटा सकते हो, ठीक है। अगर आपको फिर से लॉगिन करना है, लिंक के डिवाइस पर टैप करना है। ओके, आपको स्कैनर को ओपन करना है और, और आपको पहले वाले phone में क्यूआर कोड को ओपन करना है, ठीक है। थ्री डॉट पर टैप करना है, लिंक ए कैंपेन डिवाइस पर टैप करना है, क्यूआर कोड शो हो जाएगा। अब आपको इसको स्कैन करना है। जब आप स्कैन करोगे आपका जो whatsapp है वो लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।